आज हम बात करेंगे कुछ most important बिंड्स की इसमें आपका जो टाइग लाइन है वर्ड के बिंड्स का है आपके पूरे वर्ड के बिंड हैं लेकिन सबसे पहले हम एक इंडिया की हवा की बात कर लेते हैं जिससे भारत के लोग ना भारत के लोग बहुत ही भाइभीत रहते हैं मैया की दोपाहर में घर से बाहर मत निकलो नहीं लू लग जाएगी नीबू पानी पीते रहो नीबू पानी पीते रहो आम का पानी पीते रहो मैं तो इस हवा की चपेट में कई बार आया हूं क्योंकि जब मैं क्रिकेड रुकेड खिलता था तो बार बार पानी की बहुत जदा नीड होते थी और हम लोगों कि यहां पर ग्रावन था वहां पर दूर दूर तक कोई नल नहीं हुआ करता था तो कई बच्चे इसकी चपेड में आते थे लेकिन हम लोग बिल्कुल बोलते ना की मजबूत हो चुके थे इस हवा यह हवा कभी एक दिन के बाद असर नही कि हवाए तो आपका सीम्पल सा इक अमसर होगा अच्छा सबसे पहले में पैंस से लिक लेता हो और कई बार बच्चे हमसे प्रिष्ट कैंसर होता है यह उन्हीं महलाओं को समर्पित है जिन लोगों इसकी सिकार हो चुकी है तो उनको आगे बढ़ाने के लिए उनका मनोबल हाई करने के लिए इस कलर से मैं लिखता हूँ तो कि यह अच्छा कलर होता है और यह बेसिकली यह उन्हीं को डेडीकेड किय समर्पित है इसको पेड करा लिए इस कलर को तो आपको पता होना चाहिए महलाओं को इंडिया में सबसे ज़्यादा अब इस उमें प्रिष्ट कैंसर होता है इस तन कैंसर होता है महलाओं में तो यह बेसिकली उन्हीं का मनोबल बढ़ाने के लिए कि उनको भी लगे कि हमार अद इतनी जब अब ठोडत सएग हवा है कि आपको थोड़ा सा भी आपको थंडी की फ्यमिलिंग नहीं दे की मतलत बही हवा चलती है ना तो सबसे पहले आपके चेरे पर गरम गरम जिसे आङ कर रभाफ होता है ना अजिए बहुत टेज गती से चलती है उटका जहत का पश्चिम से पूर्व की ओर है इनका वह आम तोर पर दोपाहर में होता है तक डोपाहर में कब होगा बारा बजे के बाद होगा इनुकि सुबा ही आठे बजे शुरू हो जाएगी आपकी लू की हवा लू हवा कब चलती ह दोपहर के बाद चलती है, पुरा माहोल बना कर चलती है, और जिसको एक बार नहीं पकड़ लेती है, वो बहुत दिक्कत होती है, उल्टी, तास्त, बहुत ज्यादा बीकनिस बॉड़ी में आ जाएगी, क्योंकि बहुत ही होट एंड ड्राइब नहीं है, गर्म और सुस्क हव आपको यह पता होना चाहिए, इनका अनभव आम तोर पर दोपहर में होता है, और तापमान 45 डिगरी से 50 डिगरी सेलसियस के बीच रहता है, जब भी आपके एरिया में टंपरेचर 45 से ऊपर रहेगा बेटा, आप समझ जाएगा कि हमारे एरिया में लू हवा चल लई है, औ लू चल ला है, कि यह आपका इंडिया और पाकिस्तान वाले एरिया में ज्यादा चलती है, बेसिकली नौर्दर एरिया में आपको पता होना चाहिए, जब भी टंपरेचर 45 डिगरी सेलसियस से 50 डिगरी सेलसियस के बीच में रहेगा, तो यह हवा आपकी बहुत तेज गती से रण करती है, और इस हवा की चपेड में आने से अच्छे अच्छो की हाला खराब हो जाती है विशतर पकड़ लें नाक्टर सुई पर पर सुई लगाता है, गलुकोस की बोतले राहाए चलती है क्योंकि इसमें वाठर की कमी आपकी बॉड़ी में हो जाती, बॉड़ी आ जाती है आप बिल्कुल मरने की गगार पर आ जाते हो आप यह बोलते हैं भगवान यह हवा कब खतम होगी तो लू कभी नहीं खतम होगी क्योंकि टंपरेचर ऐसे इंक्रीज होता रहे गया चलिए आगे बढ़ते दूसरी हवा की बात करेंगे बिटा जो हमारे सामने दूसरी हवा नाम है चिनुक यह बहुत ही खतरनाक हवा है जो मैं आपको बता देना सब गर्म हवा है और कहां से और ट्र prepared आ दियंट तो यह ट्राइब बहुत ज़्यादा परेशान होती इस बिंड से इस हवा से बहुत ज़्यादा उसको नुकसान होता है तो रॉकी माउंटेन से नौर्थ अमेरिका कॉंटिनेंट के रॉकी माउंटेन से वर्जनेट होती है तो चिनूक is the name of the hot and dry local चिनूक गर्म और सुस्क अस्थानी हवा का नाम है या रॉकीज इवियस से और कनाडा के पूर्वी डहलानों से नीचे की और चलती है चिनूक का अर्थ है बर्फ खाने वाला मतलब यह इतनी hot होती है कि जिस भी बर फीले एडिया में पहुंच जाती है पूरे वहां के पिघल जाएगा, पानी खतम हो जाएगा, तो कुछ दिनों के बाद वहाँ पर बहुत ही ग्रीनरी हो जाएगी, बहुत ही हरे भरे गास उगाएंगे, जो यह बिंड है बेटा, यह पसू पालको के लिए, यह जो पसू को चराते हैं, जो पसू को पालते हैं, यह उनके लिए बाकी बहुत ही फाइदे मन धवा होती ही, आपको पता होना चाहिए, तो चिनूग का मिन्स होता है, बर्फ को खाने वाला, the meaning of चिनूग is slow either as they help in the early melting in the melting of the snow, बर्फ को खाने वाला, क्योंकि यह बर्फ को जल्ड़ी पिगलाने में मदद करते हैं, पतब जब भी चिनूग चलेगी आपको पता चिनूग एक हेली काप्टर का भी नाम है, सभी लोग सेर करते चलेंगे, जब भी चलेगी तो यह बर्फ को क्या कर लेगी बेटा, बर्फ को खार लेगी आपको पता होना चाहिए, और यह USA और कनाडा के एरिया से और जिनेट होती है, और यह एक गर्म का एक सुस्क अस्थानी हवा का नाम है, यह रॉकी इडियस्टे और कनाडा के पूर्वी ढहलानों से नीचे क्यूर चलती है, मतलब माउन्टेन से बेता जब भी यह उतरेगी, तो बहुत स्पीट से उतरेगी, ऐसे उतरेगी, फिर ऐसे सीधा हो जाएगी, और फिर यह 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 अंगूर की खेती करने वाले एक फार्मर्स के लिए काफी वेनी थीसियल बिंड है, और यह ड्राई एंड होड बिंड ही आपको पता होना चाहिए, और चिनूक मेंस होता है बर्फ को खाने वाली हवा, मतलब इतनी होट होती है, कि जिस भी एरिया में चलती है, उस एरि चिनूक बिल्कुल लूक है, जैसे एक होट एंड ड्राई है, लेकिन जब सिराकोग बिंड फ्लो करेगी, तो सिराकोग बिंड फ्लो करती है बिटा, तो इस बिंड के साथ में डश्ट भी अपने साथे लेकर चलती है, मतलब क्या है, इसकी स्पीड जो है चिनूक से काफी जादा है, मतलब ये लाइंड पर फ्लो जादा करती है, बिल्कुल जमिन की सता पर चलने वाली हवा है, बिल्कुल जमिन के नीचे चलने वाली हवा है, इसका उद्धम सहारा रेगिस्तान से होता है, जब भाई सहारा से निकलेगी, तो आपको सिंपल सी बात है कि वहां से जो सिंपर सी बात है खतरक होगी आखो जो आप आज में देख्चा होगा अमारे उत्तर Dani मिर्फ प्रदेष में कभी ऐसी आंधिया आती है कि आपके आखों से दिखना ही बन्हों जाता है आपके आखों में डश्च चले जाते हैं आप अंधो की तरह इससे करते रहते हैं ऐसे एक खोल कर देखते रहते हैं उसी प्रकारी सहारा रेगिस्तान से वर्जिनेट होती है या वसंत की हवाय भूमद्र सागर को पार करके पार करने के बाद सिराको समुद्र की नमी से थोड़ा थंडा हो जाता है जैसे ही सहारा रेगिस्तान से क्रॉस करेगी तो आपको पता है कि अभी अजिस के नॉर्दन एरिया से फ्लो करती है और आपको पता है उसके बाद सब्सक्राइब रेड कलर के पायटिकल को अपने साथ एबजॉर्ब करती है और उसके बाद यह میडिटेरियन से होके याती है तो नभी मिल जाती है तो जो रेड कलर के पायटिकल से लाल कर के हो जाते हैं और कुछ एडिया में आपके क्या कराती है खूणी वर्षा कराती है मतलब, खूण के जैसे पानी गिराती है आपको पता होना चाहिए, तो इस हवा को इस प्जेन में बोलते हैं, मिसर में बोलते हैं खमसिन और एजेंस आगर छेतर में इसको बोलते हैं, घरवी, इसके तीन नाम याद कर लिजएगा, सिराको के, अफर क्याक को आपकी बेटा के लृषर को अपने साथ करती है और जैसे मेडिटेरिये से नमी ले थी जो रेड़ कॉल के लट्री के शीत्र भीवुल्टे ऑजाते हैं जब तो आपको पता होना चाहिए कि वहां पर और खूनी वर्षा होती है मिस्र में खमसर बोलते हैं और एजियन सागर के छेतर में धर भी बोलते हैं अगली बिंड़ जिसका नाम है हर्मंटन इसको डाक्टर हवा भी कहते हैं तो हर्मंटन एक तेज सुस्क हवा है मतलब यह भी एक आपकी होट एंड राइब इंड़ जो उत्तर पुर्व से उत्तर पश्च्वम अफरीका में बहती है मतलब उत्तर पुर्व से उत्तर पश्च्वम की और अफरीका में बहती है मतलब ऐसे बहती होगी इस साइड में ऐसे बहती होगी इस सहारा रेगिस्तान से सीधी बहती है इस प्र तो बोक्टर हभा भी कहा जाता है बेटा मतलब जब अससे एरिया में बहुत ज्यादा गर्मी होती है वह लोग इस बिन्ड का ब्येट करते हैं कि यह बिंड का बायेगी और हम लोगों के लिए अच्छा तो इस एरिया से मौरक को आपका अलगेरिया वाले ऐरेया वाले समझके ये लोग काथ बहसारी से इंतीजार करते हैं, तो कई बाद इसको पूछ लेते हैं कि स्वास्ति के लिए फैर मंध्यू यह आपको पता होना चाहिए क्योंकि इस हवा का लोग बेसमरी से इंतजार करते हैं